हाँ तो नमस्कार प्यारे साथियों, DJ Sir Classes के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर आपका स्वागत है, अभिनंदन है। हम बात करने जा रहे हैं इस प्यारे दोस्तों इतिहास की, और इतिहास के बारे में आपने काफ़ी कुछ पढ़ लिया और आज देख रहे हैं आप का टॉपिक चलने वाला है, वो आपको स्वतः दिखाई दे रहा है। प्यारे साथियों, हम अग्रसर होते हैं सिंधु घाटी सभ्यता पढ़ने के बाद या सभ्यता जो टॉपिक पढ़ते हैं उसके बाद हम Vaidik sabhyata की ओर अग्रसर होते हैं। सबसे पहले तो जुड़े रहिए आप, और जुड़ने के बाद इस चैनल पर अगर नए हो लाइक कर दें, शेयर कर दें और सब्सक्राइब करना न भूलें प्यारे दोस्तों, क्योंकि आप ज्ञानी हो तो अगले को भी ज्ञानी बनाएं। क्या कोई भी बंदा आपका भाई बंधु सगा संबंधी कोई भी है वहां तक इस चैनल को पहुंचाने का कार्य करें। ठीक है, हम पढ़ने जा रहे हैं, क्या पढ़ने जा रहे हैं प्यारे दोस्तों? Vaidik sabhyata। Vaidik sabhyata वास्तव में थी क्या, इसके बारे में हम थोड़ी सी जानकारी प्राप्त करते हैं। भाई सिंधु सभ्यता के कई वर्षों बाद या कई वर्षों बाद जो समय बीत गया, समय बीत जाने के पश्चात यहाँ पर क्या आर्य लोग अस्तित्व में आए। कौन? आर्य लोग अस्तित्व में आए। आर्य लोग अस्तित्व में आए तो आर्य अस्तित्व में आने के बाद कहा जाता है कि कुछ अलग-अलग इतिहासकार अलग-अलग कहते हैं कि सिंधु सभ्यता जो हमारी 1750 ईस्वी पूर्व समाप्त हो चुकी थी, अर्थात 2350 से लेकर 1750 तक का टाइम पीरियड सिंधु सभ्यता का माना जाता है। और यहाँ पर हम देखते हैं कि उसके बाद का काल, के बाद से जहाँ पर लगभग 1500 साल से लेकर 600 ईसा पूर्व तक या 600 ईस्वी तक जो हमें सभ्यता देखने को मिलती है वो मिलती है हमारा वैदिक काल कहलाता है। वैदिक काल या Vaidik sabhyata क्यों कहते हैं इसे? अर्थात इसकी जानकारी हमें वेदों से प्राप्त होती है। किससे प्राप्त होती है? अर्थात हमारे चार वेद हुए हैं, चार वेदों से हमें इसकी जानकारी प्राप्त होती है प्यारे दोस्तों। इस कारण हम इसे Vaidik sabhyata कहते हैं, वैदिक काल कहते हैं। और वैदिक काल और इसी काल के दौरान हमारे वेदों का निर्माण हुआ है, वेदों को लिखा गया है, वेदों को लिपिबद्ध किया गया है। और वेद जो है वो अपौरुषीय माने जाते हैं। क्या माने जाते हैं भाई? अपौरुषीय माने जाते हैं। वेदों को किसी के द्वारा लिखा नहीं गया है, वह कहा जाता है कि ईश्वरीय वाणी है और ईश्वरीय वाणी ऋषि मुनियों ने सुनी और इस ऋषि मुनियों ने सुनने के पश्चात उसको लिपिबद्ध कर दिया गया, तो वो ही काल वैदिक काल कहलाने लगा और उसी समय से हम वेदों का ज्ञान प्राप्त करते हैं। चलिए सबसे पहले बात करते हैं आर्य। आर्य शब्द है क्या प्यारे दोस्तों? आर्य शब्द की बात करें, कौन से शब्द की बात करें भाई? आर्य शब्द की बात करें।
जो आर्य लोग हैं, ये आर्य यहाँ पर बसावट होगी थी, अर्थात भारत में आर्य सभ्यता का विकास हुआ, आर्य लोगों का विकास हुआ, या आर्य संस्कृति कहें या वैदिक संस्कृति भी इसे कहकर संबोधित कर सकते हैं, क्योंकि कहा जाता है कि यहाँ से वैदिक सभ्यता में सबसे बड़ा योगदान किसका रहा है, इन आर्यों का रहा है। ये एक प्रकार की जाति विशेष मानते हैं कि प्यारे दोस्तों, समूह विशेष मानते हैं, जो कहा जाता है कि अलग-अलग व्यक्ति अलग-अलग कहते हैं। सबसे पहले हम बात करें तो आर्यों का मूल स्थान की बात करें, फिर आर्यों की बात करेंगे भाई। आर्य शब्द का अर्थ होता है भाई, क्या होता है? आर्य शब्द का होता है शुद्ध। चलिए, आर्यों का मूल स्थान, इसका आर्यों का मूल स्थान, आर्यों का मूल स्थान के बारे में बात करें, किसकी बात कर रहे हैं हम? वैदिक काल पढ़ रहे हैं, वैदिक काल या वैदिक सभ्यता, क्या किसकी बात कर रहे हैं भाई? वैदिक सभ्यता। किसकी? वैदिक सभ्यता की बात कर रहे हैं। यहाँ पर वैदिक सभ्यता, ठीक है, वैदिक सभ्यता में हम बात करने जा रहे हैं, क्या बात कर रहे हैं? आर्यों का मूल स्थान की बात करने जा रहे हैं। आर्यों के मूल स्थान के बारे में बात करें तो यहाँ पर अलग-अलग विद्वान, अलग विद्वान, अलग-अलग विद्वान अलग-अलग कहते हैं। क्या कहते हैं? देखिए, आर्यों का मूल स्थान है या कौन सा? भारत में भगवान डिडवानी, अर्थात आर्यों का मूल स्थान कौन मानते हैं? भारत को जो मानने वाले हैं विद्वान हैं, वो है भारत को आर्यों का मूल स्थान मानने वाले भगवान, भगवान डिडवानी। कौन प्यारे दोस्तों? डिडवानी। ये भगवान डिडवानी हैं, ये मानते हैं कि आर्य भारत की जाति है और भारत में इनका उदय हुआ है और भारत में ही इस वैदिक सभ्यता का विकास हुआ है, ऐसा मानने वाले कौन हैं? भगवान डिडवानी। अर्थात इस आर्यों को कहाँ के मानते हैं? ये भारत से संबंधित मानते हैं। और बात करें प्यारे दोस्तों, सप्त सैंधव प्रदेश, यानी कि सप्त सैंधव प्रदेश के कौन मानते हैं भाई? डॉक्टर अविनाश और संपूर्णानंद। क्या कहते हैं कि जो सप्त सैंधव प्रदेश हुआ है, क्या सप्त सैंधव, सप्त सैंधव प्रदेश, इस सप्त सैंधव प्रदेश के जो मानने वाले प्यारे दोस्तों, एक तो संपूर्णानंद, कौन प्यारे दोस्तों? एक तो संपूर्णानंद और एक कौन है प्यारे दोस्तों? डॉक्टर अविनाश। कौन प्यारे दोस्तों? तो एक तो डॉक्टर डॉक्टर अविनाश, डॉक्टर अविनाश और कौन हो जाएगा प्यारे साथियों? डॉक्टर अविनाश और संपूर्णानंद, संपूर्णानंद क्या मानते हैं इनको? अर्थात ये सप्त सात जो नदियां बहा करती थी प्यारे दोस्तों, भारत का सप्त सैंधव प्रदेश है, वहां से इनका मूल निवास स्थान माना जाता है। इनका आर्यों का मूल स्थान सप्त सैंधव प्रदेश को मानने वाले कौन है? डॉक्टर अविनाश और संपूर्णानंद। इसी के साथ बात करें तिब्बत, तिब्बत के बारे में कहा जाता है तिब्बत से मानने वाले कहां से प्यारे दोस्तों? तिब्बत, कहां से? तिब्बत से मानने वाले तिब्बत। और तिब्बत की बात करें, तिब्बत इनका मूल निवास मानने वाले कौन है? दयानंद सरस्वती। कौन प्यारे दोस्तों? दयानंद सरस्वती, दयानंद सरस्वती, सरस्वती। अर्थात भारत के पास में तिब्बत पड़ता है और इस तिब्बत को मानने वाले कौन है? ये दयानंद सरस्वती कहते हैं कि ये आर्य कौन? आर्य कहाँ से आए थे? आर्य हमारे आने वाले हैं, ये कहाँ से आए थे? तिब्बत से आए थे। कहाँ से आए थे भाई? तिब्बत से आए थे। और उत्तरी ध्रुव की बात करें, बाल गंगाधर तिलक कहते हैं कि ये आर्य तिब्बत के निवासी नहीं है। और बाल गंगाधर तिलक कहते हैं, क्या कहते हैं भाई बाल गंगाधर तिलक? बाल गंगाधर तिलक कहते हैं कि आर्य उत्तरी ध्रुव कहाँ के? उत्तरी ध्रुव से आए थे। कहाँ से आए थे भाई? उत्तरी ध्रुव से आए थे। कहाँ से आए थे भाई? ये कौन कहते हैं? बाल गंगाधर, गंगाधर तिलक। बाल गंगाधर तिलक कहते हैं कि आर्य कहाँ से? उत्तरी ध्रुव से, अर्थात पृथ्वी के उत्तरी ध्रुव से आए थे और आकर कहा जाता है यहाँ पर दक्षिण में बस गए। और यहाँ पर कहा जाता है, ऐसा कहने वाले कौन है? बाल गंगाधर तिलक। और एक आते हैं विद्वान आते हैं, आपके विद्वान साथी आते हैं मैक्स मूलर। क्या कहते हैं? मैक्स मूलर कहते हैं कि आर्य नहीं, ये कहाँ से? उत्तरी ध्रुव से नहीं आए। और मैक्स मूलर कहते हैं कि ये तो मध्य एशिया से आए थे। कहाँ से आते हैं? मैक्स मूलर साहब क्या कहते हैं? मैक्स मूलर ये कहते हैं ये तो मध्य एशिया से आए थे। कहाँ से आए? मध्य एशिया। कहाँ से आए भाई? मध्य एशिया से आए थे। कहाँ से आए? मध्य एशिया से आए। ठीक है, ऐसा कौन कहते हैं? Max Muller. कौन कहते हैं भाई? Max Muller. Max Muller क्या कहते हैं आर्यों के लिए कि ये मध्य एशिया से आए थे। आपसे प्रश्न पूछा जाता है भाई कि आर्य कौन कौन से देशों के निवासी मानते हैं, किसके अनुसार कहाँ के निवासी माने जाते हैं, ऐसा प्रश्न कई बार पूछा जा चुका है और आपसे भी पूछा जा सकता है क्योंकि ये ऐसा प्रश्न कई बार पूछा जा चुका है। और बात करें तो यहाँ से यूरोप, यूरोप से पी गाइल्स कहते हैं कि ये यूरोप से आए थे। कौन प्यारे दोस्तों? यूरोप से मानने वाले, यूरोप से इनका जो है आगमन मानने वाले कौन है? पी गाइल्स। कौन है?
पी गाइल्स कहते हैं कि ये आर्य लोग नहीं कि इतनी जगह से नहीं आए भाई, ये कहते हैं कि ये तो वहां से आए, कहां से आए भाई, ये आने वाले कहां से हैं, ये तो आए थे हमारे, कहां से आए भाई, ये आए, पी गाइल्स कहते हैं कि यूरोप से आए, यूरोप के निवासी माने जाते हैं और गोरे गोरे थे भाई, यूरोप के लोग गोरे होते हैं, तो इस प्रकार से इनकी चमड़ी भी कैसी थी, गोरी थी, कैसी थी, गोरी थी, और गोरी थी तो इस कारण इन्होंने भी क्या कह दिया, ये भी गोरे लोग थे, तो ऐसी मान्यता है कि ये इनकी गोरी थी, तो ये पिगाइल्स कहते हैं कि ये तो यूरोप से आए थे। तो आर्यों का मूल स्थान अलग अलग स्थानों, अलग अलग लोगों के द्वारा अलग अलग बताया गया। भारत बताते हैं, भगवान डिडवानी बताते हैं, इसके बाद सप्त सिंधु प्रदेश डॉक्टर अविनाश और संपूर्णानंद बताते हैं, तिब्बत दयानंद सरस्वती बताते हैं, उत्तरी ध्रुव, उत्तरी ध्रुव उत्तर से आने वाले मतलब पृथ्वी के उत्तरी छोर से आने वाले कौन बताते हैं, बाल गंगाधर तिलक बताते हैं। मध्य एशिया अर्थात एशिया में आर्यों का जन्म हुआ ऐसा मानने वाले कौन है, मैक्स मूलर है, और यूरोप से पी गाइल्स बताते हैं। कहां से भाई, यूरोप से मानने वाले कौन है, पी गाइल्स। ये मानते हैं आर्यों की उत्पत्ति के बारे में, अर्थात आर्य कहां से आकर भारत में बस गए, ये सारी जानकारियां देने वाले कौन हैं, ये सारे हैं। अब बात करें जिसे Vaidik sabhyata अर्थात यहां पर वेदों का निर्माण हुआ, इस कारण इसे Vaidik sabhyata कहा गया। वेद की बात करें तो वेद कितने हैं भाई, वेद चार होते हैं। कितने हैं वेद, कितने हैं, चार वेद होते हैं। चार वेदों में देखिएगा कितने वेद होते हैं, चार होते हैं। पहला वेद ऋग्वेद, कौन सा भाई, ऋग्वेद, कौन सा, ऋग्वेद। दूसरा यजुर्वेद, यजुर्वेद। तीसरे की बात करें अथर्ववेद, तीसरा सामवेद लेते, कौन सा, सामवेद, सामवेद। और सामवेद के बाद चौथा अथर्ववेद, कौन सा, अथर्व, अथर्ववेद, अथर्ववेद, ठीक है, कौन सा, अथर्ववेद, ठीक है। ये कितने प्रकार के वेद होते हैं, या यहां पर चार वेदों का नाम लिया गया है, जिनमें से वैदिक काल में कहा जाता है, इनमें से तीन वेदों को वेद त्रयी कहा जाता है। क्या कहा जाता है, वेद त्रयी, वेद त्रयी क्या कहा जाता है, वेद त्रयी कहा जाता है। किसको कहा जाता है, तीन वेद। कितने वेद आते हैं इसमें, तीन वेदों को शामिल किया जाता है। तीन वेदों में कौन कौन से शामिल किए जाते हैं, पहला, दूसरा और तीसरा, तीन वेदों को शामिल किया जाता है। वेद त्रयी के नाम से कौन कौन से वेद आते हैं भाई, यहाँ पर ऋग्वेद आ जाता है, सामवेद आ जाता है, यजुर्वेद आ जाता है। ऋग्वेद, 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 सामवेद, यजुर्वेद, ये तीन वेद मिलकर क्या कहलाता है? ये वेद त्रयी कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं? वेद त्रयी कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं भाई? वेद त्रयी कहकर संबोधित किए जाते हैं। आपसे प्रश्न पूछा जाए कि वेद त्रयी किसे कहा जाता है, तो वेद त्रयी किसको कहते हैं? ऋग्वेद, सामवेद और यजुर्वेद को मिलाकर क्या कहा जाता है? वेद त्रयी कहलाते हैं। अर्थात चार वेदों के बाद बात करें तो यहाँ पर क्या सिचुएशन देखने को मिलती है, यहाँ पर अलग अलग। अब बात करते हैं हम किसके बारे में बात करते हैं, तो ये तो हो जाएगा वेद, अर्थात चार वेद है आपके, सामवेद, ये म है भाई, ठीक है। तो अब बात करने जा रहे हैं, ये तो सारी चीजें समझ में आ गया आपको। अब बात करने जा रहे हैं पूर्ण रूप से Vaidik sabhyata, किसकी? Vaidik sabhyata, ठीक है। सबसे पहले हम जो शब्द लेते हैं Vaidik sabhyata या वैदिक संस्कृति भी इसको कहते हैं। क्या कहते हैं? Vaidik sabhyata या वैदिक संस्कृति भी कहते हैं। क्या कहते हैं? Vaidik संस्कृति या वैदिक संस्कृति, संस्कृति क्या कहते हैं भाई? Vaidik sabhyata या वैदिक संस्कृति भी इसको कहकर संबोधित करते हैं। अब बात करते हैं क्या है क्या नहीं है, किस प्रकार से यहां पर जिक्र किया जाता है, वेद का अर्थ क्या होता है। सबसे पहले वेद क्या आता है भाई? सबसे पहले हमने वेदों की संख्या तो देख ली, लेकिन वेद जो शब्द है इस शब्द का अर्थ क्या होता है? वेद शब्द का अर्थ, वेद शब्द का अर्थ क्या होता है? वेद शब्द का अर्थ होता है ज्ञान। क्या होता है भाई? ज्ञान। वेद शब्द का अर्थ क्या होता है भाई? ज्ञान से लिया जाता है, अर्थात वेद या फिर ज्ञान की ओर गमन करना या ज्ञान की ओर प्रतिष्ठित होना, इस शब्द का अर्थ होता है पूर्ण रूप से ज्ञान होता है। क्या होता है भाई? ज्ञान होता है। अब बात करें यहां पर आर्य शब्द के बारे में, 36 बार यहां पर आर्य शब्द का जो ऋग्वेद में उल्लेख किया जाता है या 36 बार उल्लेख माना जाता है, आर्य शब्द ऐसा माना जाता है। और आर्य जो शब्द है इसका शब्द भी एक आप हमारे सामने कौन सा शब्द आता है? आर्य शब्द। इसका अर्थ भी आपको आना चाहिए। आर्य शब्द, इस शब्द का अर्थ होता है, क्या होता है? आर्य शब्द। आर्य शब्द का अर्थ क्या होता है प्यारे दोस्तों? आर्य शब्द का जो अर्थ लिया जाता है, इसका अर्थ लिया जाता है श्रेष्ठ। क्या होता है? श्रेष्ठ, अर्थात सभी व्यक्तियों में श्रेष्ठ हो, ऐसे व्यक्ति को क्या कहा जाता है? अर्थात आर्य कहा गया। श्रेष्ठ व्यक्तियों को क्या कहा गया? अभी भद्र पुरुष या अपन जेंटलमैन कहते हैं, ऐसे व्यक्तियों को आर्य कहा गया था, जिससे श्रेष्ठ लिया जाता है। क्या अर्थ लिया जाता है इसका? श्रेष्ठ। आर्य एक जातु जाति से संबंधित माना जाती है, और जाति कौन सी? नार्डिक शाखा।
नार्डिक शाखा की एक जाति मानी जाती है और नार्डिक शाखा से संबंध रखने वाली ये जाति मानी जाती है। कौन सी? नार्डिक शाखा की एक जाति मानी जाती है। कौन? आर्य। इनका संबंध नार्डिक शाखा से माना जाता है। किससे माना जाता है? नार्डिक शाखा से माना जाता है। याद रखिएगा, ये अर्थात इनके अर्थ के संबंध में लिया जाए जो आर्य प्यारे दोस्तों, तो यहां पर देखिएगा आर्य, आर्यों को, आर्यों को, आर्यों का संबंध ऐसे लिखा, आर्यों का संबंध, आर्यों का संबंध नार्डिक जाति से माना जाता है। कौन सी? नार्डिक जाति से माना जाता है, माना माना जाता है। किससे माना जाता है भाई? आर्यों का संबंध नार्डिक शाखा या नार्डिक जाति से माना जाता है। ये एक प्रकार की जाति समूह हुआ करती थी, अर्थात यहाँ पर कहा जाता है कि ये नार्डिक शाखा से संबंधित माना जाता है। अब बात करें कि यहाँ पर आर्यों में, सॉरी ऋग्वेद में बात करें तो ऋग्वेद में कहा जाता है या इस समय जो कहा जाता है कि यहाँ पर सबसे महत्वपूर्ण उल्लेख होता है नदियों का। किसका उल्लेख हुआ करता है भाई? जो भी लोग है, जो भी लोग बसे यहाँ पर आकर, वो आकर बसे कहाँ पर? नदियों के किनारे। और नदियों के किनारे बसने के कारण कहा जाता है यहाँ पर चार नदियों का मुख्य रूप से उद्गम या उल्लेख मिलता था। कितनी नदियों का? चार रूप से, मुख्य रूप से चार नदियों का उद्गम मिलता था। और वो कहाँ से? मुख्य रूप से अफगानिस्तान की ओर से। हाँ, अफगानिस्तान, कहाँ पर? अफगानिस्तान, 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 अफगानिस्तान की आसपास की, अफगानिस्तान की चार नदियां, कितनी? चार नदियों का प्रमुख रूप से उल्लेख किया जाता है Vaidik sabhyata में। ठीक है, चार नदियों का उल्लेख किया गया है। कहां पर? नदियों का उल्लेख कहां पर, कहां पर किया गया है भाई? चार नदियों का उल्लेख Vaidik sabhyata में होता है या ऋग्वेद में होता है। वो कौन कौन सी, यहाँ पर नाम क्या क्या देखने को मिलते हैं? यहाँ पर प्राचीन नाम और वर्तमान नाम दोनों देखेंगे भाई। यहाँ पर नदियां, एक तो यहाँ पर क्या हो जाएगा? प्राचीन नाम, प्राचीन नाम किसका? नदियों का, ठीक है। और वर्तमान नाम एक क्या हो जाएगा? वर्तमान नाम, प्राचीन नाम और वर्तमान नाम, ठीक है, किसका? नदियों का, प्राचीन नाम और वर्तमान नाम। अब देखने को यह मिलता है कि पहले किसको? कुर्मा नदी, कौन सी प्यारे दोस्तों? कुर्मा नदी।
कुर्मा नदी। और कुर्मा नदी को क्या कहा जाता था भाई? वर्तमान में क्या कहा जाता है? काबुल नदी। कौन सी? काबुल नदी। कौन सी नदी? काबुल नदी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? कुर्मा नदी। अर्थात यहाँ पर इसका उल्लेख मिलता है जो किसके नाम से? काबुल नदी। और दूसरी बात करें या कुमा नदी भी कह सकते हैं, कुर्मा नदी भी कह सकते हैं इसको। एक है कुमू नदी और इसका नाम मिलता है कुरिय नदी। कौन सी? कुमू नदी। और कुमू नदी इसका उल्लेख मिलता है कुमू नदी और इसका उल्लेख मिलता है कुरिय नदी। कौन सी? कुरिय नदी। कुरिय नदी इस नाम से ये वर्तमान में देखने को मिलती है। कहां पर? लगभग अफगानिस्तान में पड़ती है ये नदियां। और यहाँ पर इसे किसके नाम से? कुरिय नदी के नाम से जाना जाता है। गोमती नदी, कौन सी? गोमती नदी। गोमती नदी। और गोमती नदी को क्या कहा जाता है वर्तमान में? गोमल नदी। क्या कहा जाता है? गोमल नदी। क्या कहा जाता है? गोमल नदी। पहले भी गोमती कहा जाता था या प्राचीन समय में इसे गोमल नदी कहकर कहा जाता था या संबोधित किया जाता था, वर्तमान में गोमती। सुवास्तु नदी, क्या? सुवास्तु नदी जिसे स्वात नदी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? सुवास्तु, सुवास्तु नदी जिसे क्या कहा जाता था? स्वात नदी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? स्वात नदी कहा जाता है। ये लगभग चार नदियां हैं प्यारे दोस्तों, और इन चार नदियों के कहाँ से उल्लेख मिलता है हमें? Vaidik sabhyata से हमें इनकी जानकारी मिलती है। ये प्रमुख नदियां हुआ करती थी Vaidik sabhyata की, जिसके आसपास ये आर्य लोग बसे हुए थे। जिसके आसपास के कौन बसे हुए थे भाई? आर्य लोग बसे हुए थे। अर्थात जल ही जीवन है। आज ये जल है तो कल है, तो जल के बिना किसी का भी जीवन संभव नहीं है। तो यहाँ पर कहा जाता है ये नदियां क्या करती थी उस जमाने में? जल देने का कार्य किया करती थी। और जल देने का कार्य करने के साथ ही प्यारे दोस्तों यहाँ से इनका सभी प्रकार की आवश्यकताएं पूरी होती थी इन नदियों के माध्यम से। ये Vaidik sabhyata की चार प्रमुख नदियां मानी जाती है। क्या मानी जाती है भाई? चार प्रमुख नदियां मानी जाती है। ये Vaidik sabhyata की चार प्रमुख नदियां मानी जाती है, जिनका उल्लेख कहां पर? अफगानिस्तान में है। ये कहां पर है वर्तमान में? अफगानिस्तान में देखने को मिलती है। अब बात करें तो ऋग्वेद की, किसकी बात करें? ऋग्वेद की बात करें तो थोड़ा सा ऋग्वेद, और ऋग्वेद की बात करें तो ऋग्वेद में जो है किस किस का छोटा सा उल्लेख देखते हैं। ऋग्वेद में किन किन चीजों का उल्लेख मिलते हैं? ऋग्वेद, देखिएगा ऋग्वेद में कौन कौन सी नदियों का उल्लेख मिलता है ये देखेंगे थोड़ा सा। चलेगा, अब बात करते हैं ऋग्वेद की। और ऋग्वेद में कौन सी नदियों का उल्लेख मिलता है, कितनी बार मिलता है, क्या क्या उल्लेख मिलता है। सर्वप्रथम कहा जाता है कि यमुना नदी का उल्लेख तीन बार किया गया है। कितनी बार किया गया है भाई? यमुना नदी का तीन बार। नदियों की बात कर रहे हैं हम, यमुना नदी का, यमुना, यमुना नदी का उल्लेख, यमुना नदी का उल्लेख तीन बार हुआ है। कितने बार? तीन बार हुआ है। तीन बार ऋग्वेद में हुआ है, तीन बार। कितनी बार? यमुना नदी का उल्लेख ऋग्वेद में तीन बार हुआ है। वहीं बात करें गंगा नदी, किसकी? गंगा नदी का उल्लेख, गंगा नदी का उल्लेख, गंगा नदी का उल्लेख, गंगा नदी के उल्लेख की बात करें प्यारे दोस्तों तो इसका उल्लेख एक बार हुआ है। कितनी बार हुआ है भाई? एक बार इसका उल्लेख हुआ है। कौन सी नदी का? गंगा नदी का उल्लेख एक बार हुआ है, जबकि यमुना नदी का उल्लेख कितनी बार हुआ है भाई? तीन बार हुआ है। ठीक है, ये ध्यान रखा जाएगा। पेय पदार्थ की बात करें, पेय पदार्थ, पेय पदार्थ के रूप में सोमरस का प्रयोग किया करते थे। पेय पदार्थ, पेय पदार्थ के रूप में ये किसका प्रयोग किया करते थे? सोमरस का। किसका? सोमरस का प्रयोग किया करते थे वैदिक लोग। किसका प्रयोग करते थे? सोमरस का प्रयोग करते थे, सोमरस का प्रयोग करते थे, जो कहाँ से निकाला जाता था भाई? हिमालय से निकाला जाता है। कहाँ से मिलता था ये? कहाँ से प्राप्त होता था ये? हिमालय से प्राप्त होता था। कहाँ से? हिमालय से, हिमालय से प्राप्त होता था। कहाँ से प्राप्त होता है? हिमालय से प्राप्त हुआ करता था। ये सोमरस का प्रयोग किया करते थे जब थकान हो जाते, अब एक पिक बना दे यार, वो देख मेरे झटके तो वाले कंडीशन तो नहीं है, ये सोमरस हुआ करता था भाई। जड़ी बूटियों का क्या हुआ करता था? प्याला हुआ करता था, जिसे सोमरस कहा जाता है। अब आप अपना सोमरस मत बना लेना भाई। वर्तमान में क्या है कि शाम को टाइम फेंक लेते हैं और टल्ली होके सो जाते हैं ना। खाना खाते समय लेता हूँ कि मैं तो थोड़ा सा छोटे छोटे लिटिल लिटिल है ना, तो यहाँ लिटिल लिटिल का प्रयोग ये नहीं है, वो सोमरस नहीं है। थकान उतारने के लिए यहाँ पर एक्टिव लाने के लिए ये किसका प्रयोग करते थे? सोमरस का प्रयोग करते थे, जो कहाँ से हिमालय में कुछ जड़ी बूटियां मिलती थी प्यारे दोस्तों, उन जड़ी बूटियों को पीसकर ये सोमरस तैयार किया करते थे। और इस सोमरस का प्रयोग ये लेकर कहा जाता है कि सो जाते थे, खाते थे, सॉरी पीते थे इनको, और पीने के बाद इनकी थकान दूर हो जाती थी। अभी तो चाय भी पी लेते हो आप, कॉफी ले लेते हो, चाय ले लेते हो कि अरे थकान हो रही चलो चाय पीते हैं, है ना, ये सारी बातें कर लेते हो। लेकिन कहा जाता है कि यहाँ पर जो Vaidik sabhyata है और Vaidik sabhyata में अलग-अलग देखने को मिलते हैं। चलिएगा, वास्तव में Vaidik sabhyata, अब ये तो छोटी सी बात हो गई थी, थोड़ा सा ऋग्वेद के बारे में दो तीन चीजें मैंने बता दी आपको। आगे पढ़ते हैं वास्तव में क्या है क्या नहीं है।
चलिए अब बात करते हैं Vaidik sabhyata को पूर्ण रूप से तैयार करते हैं। इसकी Vaidik sabhyata किसकी बात कर रहे हैं भाई? Vaidik sabhyata है चल रही है, और Vaidik sabhyata की हम जो बात करने जा रहे हैं, सबसे पहले इसका समय देखते हैं प्यारे दोस्त। क्या इसका समय, क्या इसका समय देखते हैं। समय देखने के पश्चात देखिएगा इसका जो समय माना जाता है, क्या समय माना जाता है? 1500, यानी कि 1500 ईसा पूर्व से, कब? पंद्रह सौ, 1500 ईसा पूर्व, कब प्यारे दोस्तों? 1500 ईसा पूर्व से लेकर इसका जो समय माना जाता है 600 ईसा पूर्व, 600 ईसा पूर्व माना जाता है। 1500 ईसा पूर्व से लेकर 600 ईसा पूर्व Vaidik sabhyata का काल माना जाता है और इसी के मध्य कहा जाता है कि ये Vaidik sabhyata का विकास हुआ। Vaidik sabhyata को भी दो भागों में बांटा जा सकता है। किसको? Vaidik sabhyata को प्यारे दोस्तों दो भागों में बांट सकते हैं। किसको? Vaidik sabhyata को। Vaidik sabhyata, Vaidik sabhyata को भी हम काल के अनुसार दो भागों में बांट सकते हैं। कितने भागों में बांट सकते हैं? दो भागों में बांट सकते हैं। कौन कौन से हैं दो भाग? इसके दो भाग कितने भाई? दो भाग। दो भाग कौन कौन से हो जाएंगे? सबसे पहले हम बात करने जा रहे हैं वही Vaidik sabhyata को दो भागों में बांटेंगे और दो भाग कौन कौन से हो जाएंगे आपके, यहां पर ध्यान दीजिएगा, यहां पर कौन कौन से दो भाग हो जाएंगे। दो भागों की बात करते हैं। एक हो जाएगा ना, एक हो जाएगा आपका, एक हो जाएगा आपका ऋग्वैदिक सभ्यता। कौन सा? एक तो हो जाएगा ऋग्वैदिक सभ्यता। कौन सा प्यारे दोस्तों? ऋग्वैदिक, ऋग्वैदिक सभ्यता, ऋग्वैदिक सभ्यता। और ऋग्वैदिक सभ्यता है और दूसरा हो जाएगा उत्तर वैदिक सभ्यता। कौन सा? उत्तर वैदिक सभ्यता, उत्तर वैदिक, उत्तर वैदिक सभ्यता कौन सी हो जाएगी? एक तो हो जाएगी ऋग्वैदिक सभ्यता, एक हो जाएगी उत्तर वैदिक सभ्यता। अब ऋग्वैदिक सभ्यता कौन सी मानी जाती है भाई? ऋग्वैदिक सभ्यता की बात करें तो कहा जाता है प्यारे साथियों, यहां पर जो इसका टाइम माना जाता है या समय माना जाता है, इसका जो समय है वो माना जाता है 1500 कब से? ईसा पूर्व से लेकर 1500 ईस्वी पूर्व से लेकर 1000 ईस्वी पूर्व। कब तक माना जाता है भाई? 1000 ईस्वी पूर्व तक का जो समय है वो किसका माना जाता है? यहां पर हमें इसका देखने को मिलता है ऋग्वैदिक सभ्यता का।
कौन सी सभ्यता का समय देखने को मिलता है? ऋग्वैदिक सभ्यता का समय यहाँ पर देखने को। उत्तर वैदिक सभ्यता का जो समय देखने को मिलता है वो एक हजार, कब? एक हजार ईसा पूर्व, कब? एक हजार ईसा पूर्व से लेकर 600 ईसा पूर्व, कब? 600 ईसा पूर्व तक का, 600 ईसा पूर्व तक का जो समय है प्यारे दोस्तों, ये किसका माना जाता है? उत्तर वैदिक सभ्यता का माना जाता है। ये ध्यान रहना आपको जरूरी है और रखना भी है। अब बात करें कि इसकी जानकारी हमें कहां से मिलती है? इसकी जानकारी हमें वैदिक साहित्य से मिलती है। इसकी जानकारी कहां से मिलेगी भाई? इसकी जानकारी हमें, इसकी जानकारी बात करें, इसकी जानकारी, जानकारी कहां से मिलती है? इसकी जानकारी हमें वैदिक साहित्य से मिलती है। कहां से मिलती है? वैदिक साहित्य से मिलती है। कहां से मिलती है? वैदिक साहित्य से मिलती है। इसकी जानकारी हमें कहां से प्राप्त होती है भाई? वैदिक साहित्य से। और वैदिक साहित्य की बात करें तो सर्वप्रथम देखिएगा, हम वैदिक साहित्य की बात करें प्यारे साथियों, तो वैदिक साहित्य में क्या क्या है? सबसे पहले यहां पर वैदिक साहित्य में पहला तो वेद ही आ जाएगा। क्या आ जाएगा? वेद आ जाएगा। क्या आ जाएगा? वेद आ जाएगा। ब्राह्मण ग्रंथ आ जाएंगे। क्या आ जाएंगे? ब्राह्मण ग्रंथ आ जाएंगे। क्या आ जाएंगे भाई? ब्राह्मण ग्रंथ आ जाएंगे। क्या आ जाएंगे? ब्राह्मण ग्रंथ आ जाएंगे। ये भी वैदिक साहित्य का भाग माने जाते हैं। और बात करें अरण्य आ जाएंगे। क्या आ जाएंगे? अरण्य। क्या आ जाएंगे? अरण्य आ जाएंगे। अरण्य के बाद उपनिषद आ जाएंगे। क्या आ जाएंगे? उपनिषद आ जाएंगे। क्या? उपनिषद आ जाएंगे। और इसी के साथ वेदांग आ जाएंगे। क्या आ जाएंगे? वेदांग। क्या आ जाएंगे भाई? वेदांग आ जाएंगे। ये सारी चीजें हमें जानकारी देती है। किसकी जानकारी देती है? किसकी? वेदांत। उपनिषदों को वेदांत कहते हैं, वेदांत भी कहते हैं उपनिषदों को, ठीक है। या ये उपनिषद या वेदांत से हमें जानकारी मिलते हैं। ये किसके बारे में जानकारी दे रहे हैं हमें? वैदिक साहित्य के बारे में या वैदिक सभ्यता के बारे में जानकारी देते हैं। और इसी के साथ ही सूत्र साहित्य वैदिक साहित्य में शामिल नहीं किया जाता, ये ध्यान रखना है। नोट लगाकर लिख लेना, यहाँ पर नोट लगाएंगे। इस नोट में क्या लिखेंगे भाई? सूत्र साहित्य, कौन सा साहित्य भाई? ध्यान से लिखना, सूत्र साहित्य, सूत्र साहित्य, सूत्र साहित्य वैदिक साहित्य में शामिल नहीं किया जाता। वैदिक साहित्य, वैदिक साहित्य में, वैदिक साहित्य में शामिल नहीं किया जाता, शामिल नहीं किया जाता, नहीं किया जाता, किया जाता।
क्या सूत्र साहित्य वैदिक साहित्य में शामिल नहीं किया जाता है। ये जानकारी हमें कहाँ से मिलती है भाई? ये वैदिक साहित्य से हमें जानकारी मिलती है। तो ये सारी चीजें आपको ध्यान रह जाएगी। इसी के बाद बात करें तो जो आर्यों की भाषा थी, अब वैदिक साहित्य पढ़ रहे हैं तो यहाँ पर आर्यों का जिक्र होगा और आर्यों की भाषा थी, यहाँ पर आर्यों की भाषा की बात करें, किसकी बात करें भाई? आर्यों की, आर्यों की भाषा की बात करें, किसकी? आर्यों की। आर्यों की जो भाषा है प्यारे दोस्तों, आर्यों की भाषा, आर्यों की भाषा और आर्यों की भाषा थी प्यारे दोस्तों वो कौन सी थी? आर्यों की भाषा संस्कृत थी। कौन सी थी? संस्कृत। आर्यों की भाषा कौन सी थी भाई? संस्कृत थी। ये संस्कृत भाषा का प्रयोग किया करते थे। कौन सी भाषा का प्रयोग करते थे आर्य? संस्कृत भाषा का प्रयोग करते थे। आर्यों का समाज पितृ प्रधान समाज था। आर्यों का समाज कौन सा था? आर्यों का समाज, आर्यों, आर्यों का समाज, आर्यों का समाज जो है पितृ प्रधान समाज था या पितृसत्तात्मक समाज था। पितृसत्तात्मक समाज था, सत्तात्मक, पितृसत्तात्मक समाज था। आर्यों का समाज पितृसत्तात्मक समाज था। कौन सा समाज था भाई? समाज था। कौन सा समाज था इनका? आर्यों का पितृसत्तात्मक समाज हुआ करता था। अर्थात ये भी इनके बाद जो पितृ प्रधान समाज माना जाता है। कौन सा? अर्थात परिवार का मुख्य मुखिया कौन हुआ करता था? पिता हुआ करता था, जिसे कहा जाता है। तो ये ध्यान रखना है, इनका आर्यों का क्या पितृ प्रधान समाज था और कौन सा समाज था भाई? पितृ प्रधान समाज था। आर्यों में बात करें, यहाँ का जो प्रधान नेता हुआ करता था या यहाँ का जो व्यक्ति हुआ करता था कौन प्यारे दोस्तों? यहाँ का प्रमुख व्यक्ति जो कौन? ध्यान से देखिए, परिवार का, आर्यों में परिवार का मुखिया पिता हुआ करता था। नोट लगाकर लिख लेना, नोट लगाकर, परिवार का मुखिया, आर्यों में परिवार का मुखिया, आर्यों, आर्यों में परिवार का मुखिया, का मुखिया पिता हुआ करता था, पिता होता था, जिसे, जिसे कुलप, क्या कहा जाता था? कुलप कहते थे, कहते थे। आर्यों में जो परिवार का मुखिया है वो कौन हुआ करता था? वही पिता हुआ करता था। और पिता को क्या कहा करते थे? कुलप कहा जाता था। क्या कहते थे भाई? पिता को कुलप कहा जाता था। क्या कहा जाता था भाई? कुलप कहा जाता था। ये ध्यान रखना है आपको। क्या ये सारी चीजें आपको ध्यान रखनी है।
ठीक है, याद रह जाएगा, याद रहेगा या नहीं रहेगा, ये सारी चीजें आपको ध्यान रखनी है। ये लगभग लगभग छोटी मोटी कई सारी अपने बातें की है प्यारे दोस्तों, और इन बातों को ध्यान रखना है आपको। मुख्य मुख्य कई सारी चीजें हमने जिक्र की है। आज के लिए इतना ही काफी, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। बहुत बहुत धन्यवाद प्यारे साथियों, चलते हैं, मिलते हैं, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।